गया में पूर्व मुखिया की गर्दन काटी, स्थिति गंभीर, घर पर चढ़कर की गोलीबारी, एक युवक भी घायल, पूर्व मुखिया पटना रेफर। खबरों को विस्तार से जानने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप हमें Hamari Soch News Network को आर्थिक तौर पर मजबूत करना चाहते हैं तो आप अपने इच्छा अनुसार हमें मदद कर सकते हैं। हमारा फ़ोन पे, गूगल पे और पेटीएम नंबर वीडियो के अंदर ही आपको मिल जाएगी और वहां पे जाके आप अपना कुछ डोनेट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shiv Shankar sahu, आप देख रहे हैं Hamari Soch News Network. Bihar के सभी जिलों के खबरों से अपडेट रहने के लिए अभी आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके क्षेत्र और जिलों की खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और वीडियो आपका काम का लगा हो तो एक लाइक और साथ में शेयर जरूर करें। अपने क्षेत्र का कोई भी न्यूज बनवाने के लिए हमसे संपर्क करें। हमारा मोबाइल नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। धन्यवाद। gayajila के टनकुप्पा थाना क्षेत्र के बहसा पीपरा गांव में चुनावी रंजिश के बीच दो पक्षों में जबरदस्त मारपीट हो गई। इस दौरान गांव के लोगों ने पूर्व मुखिया उमेश पहलवान की गर्दन को काट दी। पूर्व मुखिया अब जिंदगी व मौत के बीच जंग लड़ रहे हैं। उन्हें मगध मेडिकल कॉलेज से पटना के लिए रेफर कर दिया गया है। वहीं गोलीबारी में एक युवक सुबोध को भी गोली लगी है। उसका इलाज टनकुप्पा पीएचसी में कराया गया है, वो सुरक्षित है। मामले में फतेहपुर थाना अध्यक्ष ने बताया कि जांच चल रही है, धरपकड़ की जा रही है। फिलहाल कोई आवेदन नहीं आया है। बावजूद इसके शक के आधार पर धरपकड़ के लिए विभिन्न ठिकानों पर तबिश जारी है। चुनाव को लेकर इलाके में खूब चल रही है तानातानी। पंचायत चुनाव से पूर्व और उसके बाद से टनकुप्पा के बहसा पीपरा गांव में दो पक्षों के बीच तानातानी खूब चल रही थी। सूत्रों का कहना है कि कुछ दिन पूर्व ही उमेश पहलवान के समर्थकों ने वोट नहीं देने की बात कहते हुए मुखिया प्रत्याशी महेश यादव के समर्थकों की धुनाई कर दी थी। आज उस बात को लेकर आधे आधा से अधिक गांव एक पक्ष हो गया। वो उमेश पहलवान के घर पर धावा बोल दिया। धावा बोलते ही दोनों पक्षों के बीच ताबड़तोड़ गोलियां चलने लगी। वो मारपीट भी होने लगी। दोनों तरफ से गोली चलने के दौरान ही कुछ लोगों ने उमेश पहलवान को कब्जे में ले लिया और उनकी गर्दन काटकर मौके से फरार हो गए। इससे उमेश पहलवान बेहोश कर जमीन पर गिर गए। उसकी गर्दन पूरी तरह से नहीं कटी है। गर्दन काटे जाने की भनक लगते ही मौके पर गोलियां चलनी बंद हो गई। पूरे गांव में तेजी से अफरा तफरी मच गई। कई लोग कुछ ही देर में गांव को छोड़कर फरार हो गए। पूर्व मुखिया की गर्दन किसने काटी, इस बात का खुलासा अब तक नहीं हो पाया है। समर्थक व परिजनों उमेश पहलवान को मगध मेडिकल कॉलेज ले गए, पर स्थिति नाजुक होने की वजह से चिकित्सकों ने प्राथमिक उपचार करने के बाद पटना रेफर।